C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ तीन, Kavita, पहली बूंद, पृष्ठ संख्या 25। वो पावस का Pratham Diwas जब पहली बूंद धरा पर आई, Ankur फूट पड़ा धरती से नवजीवन की ले अंगड़ाई। धरती के सूखे अधरों पर गिरी बूंद Amrit सी आकर, Vasundhra की रोमावली सी हरी दूब Pulki Muskai, पहली बूंद धरा पर आई। Aasmaan में उड़ता सागर लगा Bijliyon के Swarnim पर, बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई, पहली बूंद धरा पर आई। इस पृष्ठ पर कुछ बच्चे वर्षा में भीग रहे हैं। इनके हाथ में छाता है। पक्षी उड़ रहे हैं। उमड़ते घुमड़ते बादल हैं और साथ ही एक घर का चित्र है। पृष्ठ संख्या 26। नीले नयनों सा ये Ambar, काली पुतली से ये जलधर, करुणा विगलित Ashru बहाकर धरती की चिर Pyas बुझाई। बूढ़ी धरती Shsya shmala बनने को फिर से Lalchai, पहली बूंद धरा पर आई। कवि गोपाल कृष्ण कौल। इस चित्र पर एक घर के बाहर एक बालक और एक बालिका पानी में नाव तैरा रहे हैं। बालिका के हाथ में एक छाता है। दोनों बच्चे बहुत प्रसन्न हैं। पृष्ठ संख्या 26। कवि से परिचय। धरती के सूखे अधरों पर पहली बूंद के गिरने का अद्भुत दृश्य रचने वाले बाल साहित्यकार गोपाल कृष्ण कौल 1923 से 2007 ने बच्चों के लिए देश प्रेम, प्रकृति और जीव जंतुओं से जुड़ी बहुत सी मनोरम कविताएं लिखी हैं। अपनी एक अन्य Kavita हम कुछ सीखें में वे कहते हैं, देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। पृष्ठ संख्या 27।
पाठ से, मेरी समझ से। क यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए।
एक, Kavita में नवजीवन की ले अंगड़ाई किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? बादल, Ankur, बूंद या फिर पावस के लिए? दो, नीले नथनों सा ये Ambar, काली पुतली से ये जलधर में काली पुतली है बारिश की बूंदें, नगाड़ा, वृद्ध धरती या फिर बादल। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर क्यों चुने।
मिलकर करें मिलान। Kavita की कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन पंक्तियों में कुछ शब्द रेखांकित हैं। दाहिनी ओर रेखांकित शब्दों के भावार्थ दिए गए हैं। इनका मिलान कीजिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। बाईं तरफ़ के पहले भाग में लिखा है Kavita की पंक्तियाँ और दाईं तरफ़ के भाग में लिखा है भावार्थ। अब हम तालिका पढ़ते हैं। तालिका की पंक्तियाँ के नीचे लिखा है एक, आसमान में उड़ता सागर, लगा Bijliyon के Swarnim पर। यहाँ पर उड़ता सागर रेखांकित है। दो, बजा नगाड़े जगा रहे हैं, बादल धरती की तरुणाई। यहाँ पर बजा नगाड़े रेखांकित है। तीन, नीले नयनों सा ये Ambar, काली पुतली से ये जलधर। यहाँ पर नीले नयनों सा रेखांकित है। और चार, Vasundhra की रोमावली सी हरी दूब Pulki Muskai. यहाँ पर रोमावली सी रेखांकित है। और भावार्थ के नीचे लिखा है एक, मेघ गर्जना, दो, बादल, तीन, हरी दूब और चार, आकाश। अब आपने रेखांकित शब्दों को भावार्थ के साथ मिलान करना है। पृष्ठ संख्या 28।
पंक्तियों पर चर्चा। Kavita में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार कक्षा में अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। आसमान में उड़ता सागर, लगा Bijliyon के Swarnim पर, बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई।
नीले नयनों सा ये Ambar, काली पुतली से ये जलधर, करुणा विगलित Ashru बहाकर धरती की चिर Pyas बुझाई।
सोच विचार के लिए Kavita को एक बार फिर से पढ़िए और इनके बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। बारिश की पहली बूंद से धरती का हर्ष कैसे प्रकट होता है? Kavita में आकाश और बादलों को किनके समान बताया गया है? Kavita की रचना, आसमान में उड़ता सागर, लगा Bijliyon के Swarnim पर। Kavita की इस पंक्ति का सामान्य अर्थ देखें तो समुद्र का आकाश में उड़ना असंभव होता है। लेकिन जब हम इस पंक्ति का भावार्थ समझते हैं तो अर्थ इस प्रकार निकलता है। समुद्र का जल Bijliyon के सुनहरे पंख लगाकर आकाश में उड़ रहा है। ऐसे प्रयोग न केवल Kavita की सुंदरता बढ़ाते हैं, बल्कि उसे आनंददायक भी बनाते हैं। इस Kavita में ऐसे दृश्यों को पहचानें और उन पर चर्चा करें।
शब्द एक अर्थ अनेक। Ankur फूट पड़ा धरती से, नवजीवन की ले अंगड़ाई। Kavita की इस पंक्ति में फूटने का अर्थ पौधे का अंकुरण है। फूट का प्रयोग अलग-अलग अर्थों में किया जाता है, जैसे फूट डालना, घड़ा फूटना आदि। अब फूट शब्द का प्रयोग ऐसे वाक्यों में कीजिए जहां इसके भिन्न-भिन्न अर्थ निकलते हों, जैसे अंग्रेजों की नीति थी फूट डालो और राज करो।
पृष्ठ संख्या उनतीस। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। नीले नयनों सा ये Ambar, काली पुतली से ये जलधर। Kavita की इस पंक्ति में जलधर शब्द आया है। जलधर दो शब्दों से बना है, जल और धर। इस प्रकार जलधर का शाब्दिक अर्थ हुआ जल को धारण करने वाला। बादल और समुद्र दोनों ही जल धारण करते हैं, इसलिए दोनों जलधर हैं। वाक्य के संदर्भ या प्रयोग से हम जान सकेंगे कि जलधर का अर्थ समुद्र है या बादल। शब्दकोश या इंटरनेट की सहायता से धर से मिलकर बने कुछ शब्द और उनके अर्थ ढूंढकर लिखिए।
शब्द पहेली। दिए गए शब्द जाल में प्रश्नों के उत्तर खोजें। पृष्ठ के इस भाग में एक खाना बना हुआ है जो कि सोलह छोटे भागों में विभाजित है। सबसे ऊपर वाली पंक्ति में लिखा है अक्षर न, य, न, ल।
दूसरी पंक्ति के अक्षर हैं गा, दू, ब, अंग। तीसरी पंक्ति में अक्षर लिखे हैं ड़ा, अ, श्रु, ब। और चौथी पंक्ति के अक्षर हैं ज, ल, ध, र।
क। एक प्रकार का वाद्य यंत्र रिक्त स्थान। ख। आंख के लिए एक शब्द रिक्त स्थान। ग। जल को धारण करने वाला रिक्त स्थान। घ। एक प्रकार की घास रिक्त स्थान। अंगा। आंसू का समानार्थी रिक्त स्थान। और च। आसमान का समानार्थी शब्द। अब आपको दिए गए शब्द जाल में इन प्रश्नों के उत्तर खोजकर रिक्त स्थानों को भरना है। पृष्ठ संख्या तीस।
पाठ से आगे आपकी बात। बारिश को लेकर हर व्यक्ति का अनुभव भिन्न होता है। बारिश आने पर आपको कैसा लगता है, बताइए। आपको कौन सी ऋतु सबसे अधिक प्रिय है और क्यों, बताइए।
समाचार माध्यमों से। प्रत्येक मौसम समाचार के विभिन्न माध्यमों, इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट या सोशल मीडिया के प्रमुख समाचारों में रहता है। संवाददाता कभी बाढ़ तो कभी सूखे या भीषण ठंड के समाचार देते दिखाई देते हैं। आप भी बन सकते हैं संवाददाता या लिख सकते हैं समाचार। अत्यधिक गर्मी, सर्दी या बारिश में आपने जो स्थिति देखी है उसका आंखों देखा हाल अपनी कक्षा में प्रस्तुत कीजिए।
सृजन। पृष्ठ के इस निचले भाग में एक चित्र दिया गया है जो कि प्रकृति को दर्शा रहा है। यहाँ पर कई सारे पौधे लगे हुए हैं। नाम देना भी सृजन है। यहाँ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और इसे एक नाम दीजिए।
पृष्ठ संख्या 31। इन्हें भी जानें। इस Kavita में नगाड़े की ध्वनि का उल्लेख है। बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धरती की तरुणाई। नगाड़ा भारत का एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है। कुछ वाद्य यंत्रों को उन पर चोट कर बजाया जाता है, जैसे ढोलक, नगाड़ा, डमरू, ढपली आदि। नगाड़ा प्राय लोक उत्सवों के अवसर पर बजाया जाता है। होली जैसे लोक पर्व के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों में इसका प्रयोग होता है। नगाड़ों को जोड़े में भी बजाया जाता है, जिसमें एक की ध्वनि पतली तथा दूसरे की मोटी होती है। खोजबीन।
आपके यहाँ उत्सवों में कौन से वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं? उनके बारे में जानकारी एकत्र करें और अपने समूह में उस पर चर्चा करें।
आइए इंद्रधनुष बनाएँ। बारिश की बूंदें न केवल जीव जंतुओं को राहत पहुंचाती हैं, बल्कि धरती को हरा भरा भी बनाती हैं। कभी-कभी ये बूंदें आकाश में बहुरंगी छटा बिखेरती हैं, जिसे इंद्रधनुष कहा जाता है। आप भी एक सुंदर इंद्रधनुष बनाइए और उस पर एक छोटी सी Kavita लिखिए। इसे कोई प्यारा सा नाम भी दीजिए। इसी पृष्ठ के निचले भाग में एक चौकोर बना है, जिसके अंदर रिक्त स्थान है। आपको इस रिक्त स्थान में इंद्रधनुष का चित्र बनाकर उसे कोई प्यारा सा नाम भी देना है।
पृष्ठ संख्या 32 इस पृष्ठ पर वर्षा ऋतु का चित्र है। यहाँ पर पेड़ पौधे भी हैं। झरोखे से एक बूंद Kavita. ज्यों निकलकर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी। सोचने फिर फिर यही मन में लगी, आह, क्यों घर छोड़कर मैं यूँ बढ़ी। कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध।
इस पृष्ठ पर बारिश के मौसम का चित्र बना हुआ है, जिसमें आसमान से टपकती बारिश की बूंदें धरती पर पड़ रही हैं और इसी से पेड़ भी हर्षा रहे हैं। इसी चित्र के निचले भाग में कुछ बच्चे अपने हाथों में छतरी लिए बारिश के मौसम का लुत्फ उठा रहे हैं।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.